देखो question number 18 explain the following first why is the tungsten used almost exclusively for filament of electric bulbs क्यों जो है tungsten का use हम लोग हम लिखा दे रहे हैं लिख लेना copy में why is the tungsten used almost exclusively for filament of electric lamps electric lamps के लिए ज्यादा तर tungsten क्यों use होता है तो सबसे पहला बात की के इसका जो melting point बहुत है melting point बहुत है तो जल्दी गरम होने पर electric lamps तो गरम होगा न चल्दी गरम पर पिखलेगा नहीं melting point बहुत हाई रहता है ठीक है और resistivity भी बहुत हाई रहता है तो आराम से ये heat produced जादा करपाएगा तो resistivity high होता है और melting हाई होता है इसलिए दूसरा वायार लीतिक हेंडिक इलिमें परफे टॉस्टे यह सब्सक्राउड सब्सक्राच इंहीं होता हैं कि जात यह को परता है ही fato कि मेंन सक्थरिय में allowes have High Resistivity or which resistivity will produce more of air allowing high resistivity hence they produce large heat hence they produce large amount of heat hence they produce large amount of heat why is the series arrangement not used for domestic circuits निफिव अगर मालो कि हम दो रिजिस्टर लेते ठीक है एक दो रिजिस्टर ले रहे है अधासों और दूसरा भी दस हों जिए अगर हम दोनों को सिरीज में कनेक्ट करेंगे तो टोटल रेजिस्टेंस कितना होगा बाव दोनों जुड़ जाएगा तो भी सो और अगर दोनों को पैरलल में कनेक्ट करेंगे तो टोटल रेस्टेंस कितना होगा आधा दस बाइद दो पाँच तो बताओ किसमें ज्यादा करेंट मिलेगा पहला वाला मैं कि दूसरा वाला मैं है कि देगो डेगो डेजिस्टेंस का मतलब होता है कि जो करेंट को रोख है उसलिक ऑरफ है का रेजिस्टेंस का मैं उसमें करेंट यादा होगा ऑनना ए उसलिए मैं वहलता हूं इसके लिए परिशेशाइट कैंदा frightening तो फिर उसके लिए हीट भी तो बहुत जादा प्रोडिस होगा इसलिए अच्छे से काम नहीं करेगा वह ठीक है एक चीज और इसमें फाइदा यह है कि देखो अगर हम लोग सीरीज कंबिनेशन में करते हैं और यह वाला हो गया खराब तो अगर यह खराब हो गया तो इसके अगर सीरीज कंबिनेशन कर दिया है मान लोगी बल्ब को पंखा को टीवी ऐसी फिरिच सबको सीरीज में लगा दिया तो कोई उस लाइन में कोई भी एक खराब होगा ना तो आगे का सब बंद हो जाए सब्सक्रीज कंबिनेशन से अपन में हिंक हम लोग इसका अंशर क्या लिखेंगे की इन केंसौफ रफ एभ्स सिरीज कंबिनेशन कंपिनेशन we get high we get high resistance we get high resistance hence low current hence low current and more and more amount of heat and more amount of heat okay and more amount of heat which is not a favorable condition which is not a favorable favorable condition यह लिख देना है ठीक और extra में जो second point बताए कि एक खराब होने पर सब खराब हो जागा वह भी लिख सकते हो extra number how does the resistance of a wire vary with its area of cross section मतलब की resistance जो है area cross section से किस पर कार डिपेंड करता है बहुत असान है देखो फॉर्मूला होता है कि आर इकोस्टू रो इन्टू एल बाइए इसमें आर जो है यह है रेजिस्टेंस ठीक है और यह रेजिस्टिविटी है यह रेजिस्टिविटी है यह एल जो है लेंथ है और जो है area है ठीक है तो तुम बताओ कि यहां पर और और ए में क्या सा relation है उल्टा inverse inverse मतलब कि अगर एरिया बढ़ेगा तो रेजिस्टेंस घटेगा ठीक है यह लिग देना है कि उल्टा पूर्ट एलेशन ना अर्या उपर एक निचे न तो अगर आप एको बढ़ाएंगे तो आर घटेगा अगर आप एको घटाएंगे तो आर बढ़ेगा उल्टा थी की रिलिग जयना है की रिस्सेंस इस इड री प्रोपोर्शनब मअल तो उक्रॉक्षेश्न उक्रॉसट하는데 इस्टेंस इस टार्म स्लिटक्र तो थी क्रॉस्टेंट एड-ड्या पृटेगा बढ़ेंदिकंगा ěउना था य्या् को एरि को नॉस्टेंग अ Belo Dave कोपर सकते कदे को रहा से कोपर जिए इसकी पृत काम होता है तो यह जदा हीट नहीं होगा कई होने से फीक है तो इसलिए यूज किया जाता है